दोस्तों कैसाब लूंग मेरा राना मेरा सखान आप देख रहें टेक बॉक्स दोस्तों दुनिया का सबसे छोटा सेंसर बन चुका है उसकी जो साइज है दोस्तों 0.5 mm मतलब दोस्तों 1 cm में 10 mm होता और इसका साइज जो है 0.5 mm तो सोची यह कितना है ऐसा बता है जा रहा है कि चार मीटर तक का यह फोटो खीश सकता है और 120 डिग्री वाइड एंगल में भी यह फोटो खीश सकता है तो इस तरह की ख़वर आ रही है इसका जो नाम है दोस्तों Omni Vision रखा गया है मतलब बहुत ही heavy आप बताईए कहीं भी fit हो जाएगा छोटा सा तो कैसे पता चलेगा तो इस तरह के कुछ ख़वर आ रही है दोस्तों वैसे यह चीज जो है Redmi Note 8 Pro जब launch हो रहा था तो उस वक्त दिखा दिया गया था लेकिन यह update सिर्फ Redmi Note 8 Pro में आया था अभी Alexa में नहीं आया था दोस्तों अब लेकिन अभी Alexa में भी आ गया है तो आपको क्या लगता है ज़रूर बताए तो बात करते हैं हमारा डेटा जो है कहीं ना कहीं से लीख हो रहा है दोस्तों दो तरह की कंपनी है AT&T और रोको यह दो कंपनी जो है दोस्तों अगर आप Netflix वगरा यूज करते हैं या Amazon Prime या भी Flipkart का जो भी चल रहा है दोस्तों online video streaming service तो यह आपको monitor करता है यह दो नहीं आप हमें बताईए वैसे आप Guardian के साथ लट सकते हैं अगर कुछ भी ऐसा देख रहे हैं तो समझ लीजिए आप चलिए दोस्तों अगली नीज के तरह बढ़ते हैं तो बात करते हैं Gmail की Gmail ने अपना आज दोस्तों नय अपडेट रिलीस किया है जो Android और iOS में आ गया है जिसमें डार्क मोड वागरा भी आ गया है आप अपडेट करिया आपको मिलेगा वहीं दोस्तों बात करते हैं PUBG की तो PUBG दोस्तों एक तरह का anti system को रिलीस किया है आज ये अपडेट आया है दोस्तों और इसमें ये बताया जा रहा है कि बहुत सारे हैकर चीट यूज करके दो लॉक हुआ तो जरूर बताईए चलिए दोस्तों अगली नियूस के तरह बढ़ते हैं तो बात करते हैं इंवीडिया के इंवीडिया ने दोस्तों अपना एक सेट आप बॉक्स या टी फायर टीवी इस्टीक वागरा जो होता है दोस्तों उस तरह का कुछ चीज लॉंच कि दिया चैना को तो अल्रेडी केर दिया है लेकिन आप ऐसा बताई जा रहा कि यह होंग कॉंग जाने वाला है दोस्तों बाइटी डांस जो कंपनी आप होंग कॉंग जाने वाली है और वहां पर टिक टॉक वागरा फिर से फैलेगा भ्यानक टैप का होगा दोस्तों आप क्य या मुबाइल में अंड्रोइड 10 वागरा रहेगा दोस्तों उसको एक तरह का बायोमेट्रिक फिजीकल होगा दोस्तों और जिसके वजह से हमारा फिंगर प्रिंट और फेस अनलॉक के बीना दोस्तों यह गूगल पे वागरा नहीं खुलेगा और उस तरह का हम लोग कहीं स भी transaction वगरा नहीं करेंगे तो इस तरह के security के लिए Google पे इस तरह का कदम उठाया गया है चले दोस्तों Xiaomi की तरफ से बहुत सारी news आ रही है ऐसी ऐसी news कि क्या बता है Mi Note 10 दोस्तों इसकी teaser पे जा गई है पेंटा लेंस वाला ये phone है दोस्तों बात करते हैं ये इसमें क्या है 5X जूम रहेगा और 5X डिजिटल जूम रहेगा इस तरह की कुछ खबर आ रही है बात करते हैं इसके specification लीग हो गई है इसमें 6.47 इंच का display होने वाला है अब ये AMOLED होगा ये IPS होगा वो नहीं पता Snapdragon 730G वाला प्रोसेसर होने वाला है 32MP का selfie camera 108MP, 20MP, 12MP, और MP, और MP, और MP, और MP, और MP, का इसमें camera मतलब 5 camera होने वाला है 5,170 mAh की battery होगी 6GB RAM, 64GB internal memory के साथ आगा चलिए camera की specification बता दे दोस्तों top का जो lens रहेगा, वो lens रहेगा zooming lens, उसके बाद वाला जो रहेगा जो रहेगा दोस्तों, वो आपका main sensor रहेगा 108MP का, जिसका aperture 1.7 है दोस्तों उसके बाद एक और lens रहेगा जो wide angle lens रहेगा दोस्तों जो 20MP का, जो दोस्तों 117 wide angle degree पर काम करेगा चौता जो रहेगा दोस्तो मैक्रो सेंसर के लिए रहेगा एकदम छोटा सा मतलब देट सेंटीमेटर से भी आप फोटो खीश सकते हैं और जो पाचवार रहेगा दोस्तो 12 मेगा पिक्सल का और ऐसा बताया जा रहा है यह पोटो लेगा तो इस तरह ही कुछ खबर आ रही है आपको क्या लगता आप जरूर बताएए यह अब CC 9 Pro होगा या फिर यह Note 10 होगा जो भी होगा दोस्तो हम आपको जरूर बताएगा वहीं दोस्तो रेडिमी Note 7 और Note 7S की दोस्तो इसको बहुत ही जल्दी MIUI 11 का अपडेट मिलने वाला है तो देखिए यह कब तक मिलेगा वहीं दोस्तो बात करते है Xiaomi का नया जो watch आने वाला है देखने में काफी खुबसूरत लगता है GPS, NFC Certification के साथ यह आएगा दोस्तो बहुत यह अच्छा बहुत खुबसूरत लगता है फोन वागरा भी इससे उठा सकते है इस तरह ही कुछ ख़बर आ रही है कुछ टीजर पेज वागरा आ गई है आप स्क्रीन में देख सकते NFC Certification, CPU, GPU, Wi-Fi वगरा सारा कुछ दिये रहाएगा और दोस्तो इसका टीजर पेज में 5 लिखा हुआ मतलब 5 सितंबर को होगा चलिए दोस्तो बात करते हैं POCO F1 की तो इसको MIUI 11 का अपडेट मिल चुका है 1.8 GB का अपडेट है अगर आप किये दोस्तो तो आपको मिलेगा वहीं दोस्तो शौमी आज एक नया तरह का दोस्तो speaker launch किया है इसमें ये lamp भी हो सकता है दोस्तो इसमें Alexa built होगा और जिसकी जो price है दोस्तो ऐसा बताया जा रहा है 2,299 रुपए और अलग-अलग color पे 16 million color इसमें बोला जा रहा है तो इस तरह ही कुछ खबर है वहीं दोस्तो बात करते हैं शौमी का Mi TV 5 Series का जो भी आगा दोस्तो वो ऐसा बताया जा रहा है कि OnePlus का जो TV है उसको बीट करेगा इस तरह ही कुछ खबर आ रही है ऐसा बताया जा रहा है इसमें .Q OLED डिस्प्लेइस में रियूस किया जाएगा आप देखें ये TV किस तरह का होगा वहीं दोस्तो Motorola फिर्मा जाक कर दिया अपना G8 Plus दोस्तो आज इसका सेल पे गिया था बात करते हैं इसकी प्राइस की 13,999 Snapdragon 665 का प्रोसेसर 25 मेगा पिक्सल का सेलफी कैमरा और तालिस सोला और पांच का रेयर कैमरा 4,64 और दोस्तो 4000 मिलियंपेर की बैटरी तो जो है यही है लेकिन Motorola का दूसरा नूज जो है दोस्तों वो काफी खतरनाक है ऐसा बता जा रहा है कि Motorola का एक flagship phone आने वाला iPhone 11 का दोस्तों जो Moto Mod करके जो आता था दोस्तों उस तरह का है मतलब बैटरी वगरा भी होगा अब पिक्चर में देख सकते है इस तरह का दोस्तों बात करते है iPhone SE 2 की तो यह दोस्तों जनवरी में लांच होने वाला है ऐसा बता है जा रहा है अब जब यह आएगा तो इसकी सारी डिटल देंगे वह दोस्तों iPhone अपना एरपोर्ट प्रो दोस्तों लांच किया है जिसकी प्राइज है 24,900 है दोस्तों सही में मजाग नहीं कर रहे है इसकी प्राइज एतनी है वही दोस्तों iPhone का जो आने वाला है 2020 मा iPhone 12 वो उसका डिस्प्ले मोसन सेंसर से लैस होगा अब यह किस तरह का डिस्प्ले होए जब यह आएगा तो इसकी सारी डिटल देंगे चलिए दोस्तों बात करते हैं Samsung की तो Samsung Galaxy S11 दोस्तों Exynos 9830 प्रोसेसर पर आएगा यह Snapdragon 865 पे आएगा आप देखिए यह कौन सा पे आएगा चलिए दोस्तों बात करते हैं Samsung का UI का UI 2 दोस्तों बीट आफडेट पे रिलीज हो गया है S10 के लिए अगर आपके पास है और आप बीट आफडेट यूज़ करना चाते है तो कर सकते हैं दोस्तों बात करते हैं Samsung का एक अलग तरह का पेटन्ट आया है दोस्तों ऐसा बताया जा रहा है कि आप मिड रिंज के भी फोन में दोस्तों इसका जो पर्फोर्मेंस रहाएगा काफी भारी होगा मतलब दोस्तों Samsung एक तरह का चिपसेट बनाया है इसमें ऐसा बताया जा रहा है LPDDR-X ये जो है दोस्तों ये 12GB RAM तक डाल सकते हैं हम अपने फोन में तो इस तरह ही कुछ ख़बर आ रही है आप देख सकते हैं स्क्रीन में वहीं दोस्तों बात करते हैं अगर लाश्ट नियूस की तो Realme XT का OTA अपडेट आ गया है जिसमें डार्क मोड हुआ गयरा मिला है अगर आपके पास है तो करिए आपको मिलेगा चलिए दोस्तों बात करते हैं आप डिल्स की 1 प्लस 70 दोस्तों 32 या 499 रुपाय में इस टार्टिंग प्राइस है अगर आप खरीदना चाते है तो खरीद सकते है बहुत ही अच्छा ओफ़र है चलिए दोस्तों यह टेक नियूस यहीं खतम करते हैं उमीदे वीडियो सब्सक्राइब करें इस तरह का खतरनाक वीडियो में आपको देते रहेंगे चलिए दोस्तों तब तक के लिए